जहीं दोस्तों चलते चलते में फिर से एक बार स्वागत है आपका आज 21 जून है और आप देख सकते हैं कि मार्केट खुला खुला सा है ये ठीक जो है रसाज के आसपास का एरिया है कैफे कॉफी डे राइट में लेकिन वो बंद है लेप साइड में आप देख सकते हैं रसाज है आवाज आहीं सुरू है जिंदगी पट्री पे लोटी भी दिख रही है लोग आ रहे हैं जा रहे हैं दोस्तों कल हमारी मुलाकाद जो है आपको एक जानकारी देदू कल हमारी मीरा भाइंदर महानगरपालिका के आयूट चंदरकान डांगे जी से हुआ और उन्होंने एक वीडियो मैसेज के जरिये बताया कि बहुत सारे लोगों को इस बात की क्वाइरीज है कि आखिर क्रोना संख्या जो है क्रोना पॉबिटिव केज जो है क्यों बढ़ रहे हैं त आते हैं और वहां से आते हैं तो आवाजाही बहुत जादा हो गई है इसमें कई लोगों के संपर्क में आते होंगे और उसकी वजे से जो है प्रोना पॉजिटिव की संख्या बढ़ रही है ये बात थोड़ी समझ में आने वाली भी है कि क्योंकि लॉक्डान जो है पूरी लोग ट्रैवल कर सकते हैं तो इस वज़े से एक दूसरे के कॉंटेक्ट में आने की वज़े से जो है कुरोना पॉजिटिव जो है मीरा वाहिंदर में बढ़ रहा है ऐसा माना जा सकता है लेकिन अब क्या है कि लॉक्डान को पूरी तरह से लॉक्डान भी नहीं किया जा सक सकता है चुकि लोगों का जीवन जो है बड़ी कठिनाईयें से गुजर रहा है यानि जन जीवन जो है बंद रख करके लॉक्डान रख करके उनके अपने जो खर्चे वो कैसे चलेंगे यानि एकोनोमी में बहुत ज्यादा असर पढ़ रहा था और ऐसा भी नहीं है कि के वाइरस जो है आए हैं उनके वैक्सीन बने हैं उसी तरह से क्रोना भी समझे आ चुका है और इसके वी वैक्सीन जब तक नहीं आते तब तक लोगों को परेज और परेशानी से जो है घुजरना ही पड़ेगा परेज करना पड़ेगा तो बिला जुला के कहने का मतलब य जा गया है लोग जो है अपने अपने काम पे जा रहे हैं लेकिन इसमें एक बात ही सबसे जादा कि अगर ये क्रोना पॉजिटिव की संखिया लॉगडान फुलने के बाद क्यों बढ़ रही है तो इसके वर्ट बढ़ने की वज़े यह हो सकती है कि लोग एक दूसरे के सा म मतब बढ़ अगर क्लोज में ना आए और कम से कम मास्क और जब भी बाहर निकले तो घर में तो जबुड़त नहीं है आपको मास्क पहनने की लेकिन अगर आप बाहर निकलते हैं तो मास्क अगर कंटिनू पहने लहें और वक्त वक्त पे अगर किसी से हाथ टच हो या कुछ ऐसा कहीं पर आप किसी चीज को छू लेते हैं तो सेनेटाइज अगर हाथ को कर ले तो ये एक बड़ा प्रिकॉशन होगा तो कहीं ने कहीं ऐसा लगता है कि इस तरह से जो है लोकडाउन खुलने के बावजूद लोग सामानी जीवन जी सकते हैं और जिन्दगी देखिए आप आप देख सकते हैं कि दीरे दीरे जो है पटरी पर आ रही है कल उन्होंने दो विसेश बाते और बताई मंत्पा आयुक चंडरकान डांगे जी ने कि एक तो जो टेनेंट है यानि 11 महीने जब लोगों का पूरा हो जाता है किरायदार लोगों का तो उनको सिफ्टिंग का प्राब्लम हो रहा था यानि सोसाइटी जो है उनको सिफ्टिंग में बहुत जादा प्राब्लम दे रही थी तो उन्होंने मैसेज दिया है कि ऐसा कोई भी जो है उन्होंने रिस्टिक्शन पहले से भी नहीं लगाया हुआ है कि सिफ्टिंग नही दूसरा उन्होंने house made यानि कि जो घर काम वाली होती है तो उसके बारे में भी उन्होंने बताया कि काम वाली का medical certificate not corona positive or negative certificate medical certificate यानि एक medical check-up करा करके medical report के आधार पे जो है काम वाली को permission रहेगा वो घर काम करने के लिए आ सकती है जा सकती है तो ये कल की ही बात है इस बारे में हमने दो वीडियो तो publish कर दिये है और तीसरा जो house made से related है वो भी publish कर दूँगा तो दोस्तों मिला जुला के आपको देखती में आ रहा होगा कि ये सब जिस जिन रास्तों से मैं गुजर रहा हूँ वो सब कही न कहीं जो है पूरी तरह से ब तराबर इलवर पार्क के इलाके में आगे left side में देखे कुछ दुकाने है जो बंद है तो चुकि आज जो है right side के दुकान खुली रहे की तो दोस्तों कहने का मतलब यही है कि जिन्दगी पटरी पे लोटती भी दिख रही है आपको पहले भी हमने बहुत सारे विज्वल दिखाए थे जिसमें लोग जो है रोड पे बिलकुल नजर नहीं आते थे और एकदम सुना लगता था लेकिन अब ऐसा नहीं है लेफ साइड में दिखे डी मार्ट है और डी मार्ट जो है खुला हुआ है हाँ डी मार्ट खुला हुआ है और डी मार्ट में लोगों की आवाज आही चल रही है यह हटकेस के आसपास का इलाका है सामने की एक रिस्तार ब्लू वर्ड वाइन्स की दुपान है लेकिन यह भी जो है बंद ह है होम डिलिवरी चालू है और यह सीधा सीधा रास्ता वापस जो है हम तुवर्स गोल्डन निस्ट की तरफ जा रहे हैं और आप देख सकते हैं कि आज जो है इस साइट जा रहे रास्ते बे तो लेफ्ट साइट की दुकाने फुली हुए तो और इवन का पालन हो रहा है कल इ अज जो है फुली है यह सारे फ़र्नीचर्स वगरे की दुकाने हैं आप देख सकते हैं और यह सब कढ़ी न कहीं फुली हुए तो यह लेफ्ट साइट की सारी दुकाने फुली हुए तो और और इवन के हिसाब से चल रहा है और धीरे-धीरे जिंदगी जो है फट्री पे लौड रहेगी यह कैनन एसक्वाइर इमेज करके दुकान है और इसको देखते हैं दोस्तों मैं इस वक्त हूँ कैनन एसक्वाइर में यह जो है ठीक बीजय सेल्स के सामने मीरा भाहिंदर रोड पर बीजय सेल्स के सामने है कल भी में आया था लेकिन और इवन के हिसाब से जो है कल इधर की दुकाने बं थी और आज खुली है हमें बैटरी और चारज़र लेना था तो कही न पहीं में अभी चारजर लेने के लिए आया हूं और यहा पर यह दुकान फुला देख रहा हूं इमेज स्कॉयर मेरा भाइंदर रोड पे हूं मैं और मैं जब यहां थो सबसे पहले इन्हों ने सैनेटाईजर का Byतल दिया पुछ लिक्विट दी हमें हाथ में लगाया यहाथ को सैनेटाईज किया देखिए जो मैं इन किया तब भी यह मास्क पेहन करके बैठे हुए थे अकेले हैं लेकिन फिर भी मास्क पेहन करके बैथे वे थे कही नहीं क्या नाम है आपका मेरा नाम आयाज खान जी है इनोंने कहा कि ज्यादा तर जो है तो दोस्तों अगर मेरा भाहिंदर में आपको अगर कैमरे से रिलेटेड यानि कैमरे से रिलेटेड अगर कुछ चीज चाहिए तो आप बिल्कुल जो है मेरा भाहिंदर के image square में आ सकते हैं जो वीजे सेल्स के ठीक सामने है और यह alternate day खुलता है आज संडे है 21 जून है तो आज खुला है तो कल बंद रहेगा फिर परसों खुलेगा तो इस तरह से आप यहां पर आ करके पर्चेजिंग कर सकते हैं तैंक यू सो मच दोस्तों ठीक इस वक्त मैं सिलवर पार्क के पास हूं आप राइट साइड में देख सकते हैं आवा जाहिव पूरी तरह से जो है रिएस्टोर हो चुकी है लोग अपने-पने काम पर आ रहे हैं और लोकड़ान कुला हुआ है राइट साइड में देखे रिक्सा रिक्से में मास्क पहने हुए लोग साइद इस चीज को इग्नोर करते होंगे तभी तो करोना पॉजिटिव केस बढ़ रहे हैं तो उन लोगों से भी मेरी गुजारिस है कि जो लोग अगर मास्क की एहमियत को नहीं समझ रहे हैं तो वो उसको समझे और मास्क पेने और कम से कम एक दूसरे से हाथ तो बिलकुल स्युर्द कर लिए अगर हाथ को सेनभाइज करते रहेंगे बार बार क्योंकि अगर आप हाथ को सेनभाईज नहीं करते आपके चेहरे पे लगाते या कहीं प Platz होता है का स्करके आखंथ नाथ की बास तो वहां से कहींने कहीं जो है प्रुनावा-इस जिसम के अंद्र फैलत और लोग जो है अपना अपना काम कर पा रहे हैं लेफ साइड में कुछ दुकाने हैं अपनी रोजी रोटी कमा पा रहे हैं है और कहीं ना कहीं यह कह सकते हैं कि धीरे धीरे जयंदगी पटरी लौटरी लेकिन चिन्टा का विज़े सिर्फ यह है कि क्योंग केश बल रहे हैं और अगर करना पॉजिटिव केश बल रहे हैं तो इसके जिम्मिदार कही हम सब लोग ही हैं हमें अगर हम यह मान के चले हमने पहले भी कहा है कि हर किसी को क्रोना है और सिर्फ इसमें करना इतना ही है कि एक दूसरे से दूरियां बना कर अगर बात्चीत भी करनी है तो दूरियां बना कर बात करें हाथ ना मिलाए खास करके हाथ ना मिलाए और मास्क का इस्तमाल करें यकीन जानिए दोस्तों अगर इस छोटी-छोटी साफदानी को अगर आप बरतेंगे और इसको सीरियस लेंगे तो लॉक्डाउन धीरे-धीरे पूरा खुली जाएगा और खुलने के बाद भी जो है लोग सामान में जिंदगी जी पाएंगे तो लेफ्ट साइ होटेल्स वगरा बंद है यह बड़ा फेमस होटेल है बाला जी करके यह एक पॉइंट भी बोला जाता है अगर किसी को इस एरिये में आना है तो वो बाला जी होटेल्स के पास जो है बोलते है आने के लिए और यह भी बंद था अगर मैं सीधा-सीधा जाओं तो लेफ्ट स जल रही है सुरवात हुई है कि ने इसका कंफर्मिशन नहीं है हमारे बास लेकिन उनलाइन पढ़ाई ही होगी ऐसा वह कहा जा रहा है कि उस एरिये में ही स्कूल खुलेगा जिस एरिये में गभी सका जो है एक महीने तक कोई भी कुरोना पॉजिटिव नहीं पाये जाएग तो ही स्कूल खुलेगा, ऐसा कहा जा रहा है, आगे चलके इसमें क्या डिवलप्मेंट होगा, यह हम अभी आपको नहीं बता सकते, तो यह सेंट जेवियर स्कूल के पास से हम गुजर रहे हैं, और यह रास्ता कहीं न कहीं, सांती नगर को तच होता है, यह सांती नगर के पा पुली हुई नजर आ रहे हैं, लेफ्ट साइट के दुखाने आप देख सकते हैं, फुली ही नजर आ रहे हैं, यह देखे फोटो स्टूडियो है, वो भी खुला हुआ है, तो दोस्तों यह जांगीर सर्कल के ही आसपास का इलाका कहलाता है, और यह रास्ता सिधा-सिधा ज सब्सक्राइब है, और कमोबेस जादतर लोग हमें मास्क प्रेदे वे दिख रहे हैं, यह बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, कि मास्क का इस्तमाल करते वे लोग दिख रहे हैं, यह देखे, बैंक ओफ इंडिया, मेरा रोड, तो और एन इवन के इसाफ से कुली जा रही है, और हम कह सकते हैं, कि क्रोना के बावजूद, यानि क्रोना तो है ही, उसके बावजूद ज्योह है, लोग अपनी अपनी जिन्दगी को पट्री पे फिर से लाने के लिए, जद्धों जहाद कर रहे हैं, निकल रहे हैं लोग डोड पे, और अपनी अपनी जरुवते पूरा कर रहे है यह सीधा सीधा जो है आगे यह सांती नगर के आसपास का इलाका है और जैसे ही राइट साइड लूंगा में वो इदर लेफ्ट साइड जो है यह स्रिष्टी की तरफ जाता है रास्ता और यह राइट साइड जो है सांती नगर की तरफ यह इलाका जाता है तो यह दोस्तों देख सकते हैं कि यहां पर भी जो है आज राइट साइड की दुकाने खुली हुई है और लेफ्ट साइड जा रहा हूं उसके left side के पुकाने बंध है और right side के दुकाने fully हुई जे left side में एक मंदिर है जैन मंदिर के नाम से famous है ये मंदिर जो है कि यादि कि मंदिर यहीं नहीं हर एक मंंदिर बंध है मजजिद बंध है गुरुद्वारा बंध तो यह सांती नगर के आसपास का इलाका है मैं यहां पर आया हूँ और यह यहां पर देखे लक्षमी प्लाजा करके है तो मुझे कुछ परिदना भी है लक्षमी प्लाजा के नाम से फेमस है यह